Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। तो चलिए आज लोग आप लोगों को ले चलते हैं Mukherjee nagar. तो हम घर से निकल पड़े हैं और Mukherjee nagar जाएंगे, जहाँ पे आपको पूरा Mukherjee nagar का टूर करवाएंगे। सारी स्टेशनरी शॉप्स वगैरह मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में। आप वीडियो पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी डिटेल्ड होने वाली है, जिसमें आपको स्टेशनरी शॉप्स बताई जाएगी सारी, जिसमें जहाँ पे आप रीज़नेबल अपने स्टेशनरी ले सकते हैं। दूसरी चीज़, आपको बुक शॉप वगैरह मैं दिखाने वाली हूँ और बाकायदा यहाँ पे मैं मेट्रो स्टेशन वगैरह भी दिखा रही हूँ, गेट नंबर भी दिखाऊंगी, कौन से गेट नंबर से आपको एग्ज़िट लेना है। जो बिल्कुल नए हैं, बिगनर हैं, दिल्ली आने का प्लान कर रहे हैं या दिल्ली में ही हैं बट कभी गए नहीं हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो तो यूज़फुल होने ही वाली है। और साथ ही साथ मैं आपको कुछ कोचिंग्स वगैरह भी दिखाऊंगी, जितना मेरे नॉलेज में है उसका रिव्यू करेंगे, सब कुछ बताने वाली हूँ। तो चलिए अब एग्ज़िट ले लेते हैं। अब हम पहुंच चुके हैं एक तरीके से Mukherjee nagar. सीधा आप यहाँ से निकलेंगे तो हमें Mukherjee nagar ही दिखेगा। तो आपको बहुत सारे गेट मिलेंगे यहाँ पे, गेट नंबर एक, वन, टू, थ्री, फोर ऐसे करके हैं। तो आपको गेट नंबर दो से एग्ज़िट लेना है, क्योंकि हमें जाना है बत्रा सिनेमा। आप जब गेट नंबर दो से एग्ज़िट लेंगे तो वहाँ पर बहुत, जैसे अभी आप देखेंगे वीडियो में आगे, ये देखो ये सारे लोग उसी तरफ जा रहे हैं। जैसे ही आप बिल्कुल प्रॉपर एग्ज़िट ले लेंगे, वहाँ पे आपको दिखेगा कि बहुत सारे रिक्शा खड़े होंगे जो ऑलरेडी आपको बुला रहे होंगे कि बत्रा जाना है तो चलिए। और अलग-अलग गेट पे अलग-अलग जगह के लिए रिक्शा और ऑलरेडी वहाँ पे खड़ी रहती है। तो यहाँ से आपको बत्रा सिनेमा जाना है बेसिकली, जहाँ पे कोचिंग कह सकते हो, बहुत सारी कोचिंग्स हैं, कोचिंग हब है। वहाँ पे आपको कोचिंग के बहुत सारे, मतलब बहुत सारे ऐसे एजेंट टाइप के भी लोग मिलेंगे जो कि कहेंगे कि आइए आपको ये कोचिंग बहुत बेटर है, इस कोचिंग में ट्राई करिए, ये वो। आप आप लोगों को उनके चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना है। आप पहले से ही अपना डिसाइड करके जाइए कि आपको कौन सी कोचिंग में पढ़ना है, कौन सा बेस्ट है, आपके कोर्स के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, ये आप पहले से ही डिसाइड करके जाइएगा। ये देख सकते हैं आप, गेट नंबर टू है, ये रिक्शा ऐसे मिल जाती है, ये सीधा आप जा रही है बत्रा सिनेमा। बत्रा सिनेमा पहुंच के मैं आपको दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में भी बताया, स्टेशनरी शॉप्स वगैरह। ये आपको मैं दिखा दूँ, ये गर्ल्स हॉस्टल है जो कि डीयू का है। जो डीयू आना चाहते हैं उनके लिए, स्पेशली लड़कियों के लिए है ये। तो गर्ल्स का हॉस्टल ऐसा कुछ रहता है यहाँ पे।
जो डी में लड़कियाँ पढ़ती हैं उनको ये हॉस्टल दिया जाता है। अब हॉस्टल का क्राइटेरिया होता है कि कुछ परसेंटेज वगैरह आपको ज़्यादा लाना होता है तो आपको ये हॉस्टल अवेलेबल करवाया जाता है। तो हम पहुंच चुके हैं मार्केट में और अब हम चल रहे हैं शॉप्स पे। एक्चुअली आज मुझे कुछ लेना था तो मैंने सोचा आप लोगों को भी वीडियो बना के दिखाया जाए और बताया जाए। ये देखिए यहाँ पे ये सब जुडिशियल judiciary के लिए बुक्स वगैरह मिलती हैं, आप नाम देख सकते हैं विधि जुडिशियल एकेडमी। बट मैं बता दूँ इस बुक शॉप का मुझे कोई आइडिया नहीं है कि इनका क्या डिस्काउंट रेट रहता है, कैसे देते हैं कैसे नहीं देते हैं। ये जस्ट मैंने वीडियो में डाल दिया है। वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगी अगर आप लॉ बैकग्राउंड से हैं, लॉ की किताबें चाहते हैं, लॉ की बुक्स चाहते हैं लेना, तो वो कौन से शॉप पे आपको जाने का फ़ायदा रहेगा, कौन से शॉप पे जाके आपको अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। जहाँ मैं जाती हूँ रेगुलर, जो भी मुझे बुक्स वगैरह लेनी होती है मैं वहाँ से लेती हूँ। तो चलिए, कुछ ऐसा नज़ारा रहता है Mukherjee nagar का, आप देख सकते हैं। ये ऐसे बाहर ही स्टेशनरी शॉप्स ऐसे लगी होती हैं, दुकान में नहीं, रोड साइड ही होती है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये दिखता है, लगता है कि ये यहाँ पे सस्ता मिलेगा, बट मिलता कुछ नहीं है। स्टेशनरी मेरे हिसाब से Mukherjee nagar लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये लोग जानते हैं, यहाँ पे स्टूडेंट्स का हब है, यहाँ पे स्टूडेंट्स लेंगे ही लेंगे, तो इनका एक फ़िक्स प्राइस रहता है जो वो अपने अकॉर्डिंग रखते हैं। तो मुझे लगता है ये थोड़ा महंगा देते हैं। मैंने कैसे कंपेयर किया वो भी मैं बता रही हूँ, क्योंकि मैंने कुछ स्टेशनरी राजेंद्र नगर से लिया है, यानी कि करोल बाग साइड से भी लिया है। वहाँ पर भी काफ़ी ऐसे स्टेशनरी शॉप, बुक शॉप्स रहती हैं और वहाँ पर भी काफ़ी सारी कोचिंग्स हैं। तो Mukherjee nagar के कंपैरिजन में मुझे राजेंद्र नगर ज़्यादा बेटर लगा, वहाँ पे चीज़ें सस्ती मुझे मिली हैं। तो मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहता है कि आप यहाँ से ना लेकर राजेंद्र प्लेस विज़िट करें, वहाँ से अपने स्टेशनरी लें, या आपका कोचिंग वहाँ पर है तो वहाँ से लें। और अब आप आ जाते हैं, हम judiciary की बात करते हैं, लॉ की बात करते हैं। अगर आप लॉ बैकग्राउंड से हैं तो दो नाम आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा Mukherjee nagar में, लॉ हाउस और ये रहा जो आप देख सकते हैं, और दूसरा है हरिओम बुक शॉप। अब इन दोनों में से मैं बता दूं, ऑलमोस्ट वैसे तो सेम रेट रहता है, बट बट हरिओम के बुक शॉप से मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट ज़्यादा मिलता है। तो मैं प्रेफर करूँगी अपने पर्सनल एक्सपीरियंस पे कि हरिओम ठीक रहता है, आप वहाँ लें। बाकी अभी कुछ चेंज वगैरह हो गया हो तो मुझे उसका फ़िलहाल नहीं पता, बट हरिओम ठीक रहता है। एक बार आप दोनों में कंपेयर कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आगे भी जो मैंने वीडियो में दिखाया था, आप वहाँ पर भी जाके मतलब एक बार अगर आप मार्केट आते हैं तो जितनी भी बुक शॉप हैं, अगर आपको बुक लेनी है तो सारे बुक शॉप्स पे जाइए, सबके रेट पता करिए, सारे डिस्काउंट देखिए, फिर आप लीजिए, चाहे आप upsc वाले हैं, चाहे आप judiciary वाले हैं, चाहे आप लॉ बैकग्राउंड से। और ये हमारे राहुल सर का बोर्ड मिला तो मन खुशी से फूल गया कि यहाँ पर भी सर का नाम है। एक टाइम पे बेसिकली कोचिंग यही हुआ करती थी हमारी। और ये बोर्ड देख के लग रहा है कि कितना पुराना बोर्ड बनवाया होगा सर ने। मैं तो थोड़ी देर रुकी और ये देखो, ये मैं उसी के बाहर हूँ। मैं थोड़ी देर रुकी और मैंने देखा और यहाँ पे थोड़े पोज दिए और फिर उसके बाद मैं आगे बढ़ी। मैं सीरियसली सामान लेने गई थी बट Mukherjee nagar में एज सच नहीं लेना चाहिए, मुझे एक दो चीज़ें लेनी थी, वो तो मैंने ले ली बट एक्सपेंसिव है। तो यहाँ पे लेने की बजाय आप राजेंद्र नगर अगर आसपास रहते हैं तो जाइए, नहीं तो अगर दूर से जाएंगे तो फिर बात तो वही पड़े जाएगी, आपका उतना कन्वेंस वगैरह लग जाएगा। और एक चीज़ और मुझे देखने को मिली, ये मैंने सुना था अपने कोचिंग में कि दृष्टि ने judiciary लॉन्च कर दिया है और वो मैंने को बाय मतलब एकदम सडन से देखा था। मैंने कुछ ऐसा नहीं था कि इनको सर्च किया कि मुझे इनको अपनी वीडियो में कैप्चर करना है, नहीं, मैं बत्रा सिनेमा पे गई थी तो ये वहीं खुली है, मुझे तो पता भी नहीं था, वहीं जाकर पता चला। तो मैंने सोचा चलो इसका एक क्लिप लेते हैं और फिर अपनी वीडियो में इसको ऐड करेंगे। तो बाकी अगर कोई दृष्टि judiciary से हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा पढ़ाते हैं यहाँ पे, मैं जानना चाहूँगी। एनीवेज, हमारे राहुल सर बेस्ट हैं, जब तक राहुल सर हैं तो उनकी रिप्लेसमेंट तो कोई नहीं कर सकता। एनीवेज, अब ये कुछ ऐसा माहौल रहता है। अब हम चल रहे हैं मेट्रो स्टेशन की तरफ, वहाँ से अपने घर जाएंगे। नहीं नहीं नहीं, वेट वेट वेट, अभी घर नहीं जाएंगे, अभी आपको वहाँ का फूड वगैरह भी दिखाएंगे Mukherjee nagar. ये दृष्टि आईएएस है। अब पहले तो मतलब दृष्टि पॉपुलर तो आईएएस की वजह से ही है, अब उन्होंने judiciary में भी अपना कदम रखा है, तो देखते हैं कितने सक्सेसफुल होते हैं वो। बाकी दृष्टि आईएएस का नाम तो काफ़ी है, आईएएस के लिए तो बहुत अच्छा जाना जाता है। अगर आप upsc की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैंने जितना लोगों से सुना है उतना बेस्ट रहता है दृष्टि। अब ये हम चले, अब ये आप देख सकते हैं ये गेट नंबर वन और गेट नंबर टू के साइड फूड स्टॉल्स होते हैं बहुत सारे, आपको मतलब हेल्दी अनहेल्दी सब कुछ, फास्ट फूड वगैरह सब कुछ यहाँ मिलेगा। और यहाँ पे बहुत सारी Mukherjee nagar में आके पता चला कि कितनी ज़्यादा कोचिंग्स खुल गई हैं judiciary की और लॉ की, लॉ के एंट्रेंस एग्ज़ाम की बहुत कोचिंग खुल गई है। जहाँ देखो वहीं judiciary judiciary, अब सबको सिर्फ judiciary में आना है। ऐसे एक टाइम था यहाँ पे Mukherjee nagar में upsc और एसएससी इन सब का ही दिखता था, लेकिन अब इन लोगों का बहुत कम है। अब सब judiciary judiciary बहुत पॉपुलर हो रहा है, ऐसा हमारे राहुल सर कहते हैं, सुना है कि क्लास में। आज देख भी लिया Mukherjee nagar में बहुत सारी कोचिंग्स खुल गई हैं judiciary की। एनीवेज कितनी तो मैंने कैप्चर भी नहीं करी हैं, एक में मैंने रिकॉर्ड नहीं किया उसको क्योंकि उस टाइम मैं खा रही थी, उस टाइम मेरा ध्यान और फोकस खाने पे था। एनीवेज अब मैं यहाँ पे रिव्यू करने वाली हूँ आप लोगों के लिए खाने का। तो Mukherjee nagar का खाना मैं बता दूँ बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। अगर आप फास्ट फूड खाते हैं, मोमोज़ लवर हैं, मोमोज़ खाना पसंद करते हैं, तो Mukherjee nagar में बेस्ट मोमोज़ मिलते हैं। जो है Mukherjee nagar में और मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर कि आपको वहाँ के मोमोज़ कैसे लगते हैं। और बाकी जो मेरी तरीके मेरे तरह हैं, थोड़ा सा हेल्दी खाना प्रेफर करते हैं, अच्छा खाना प्रेफर करते हैं, तो उनके लिए मैं सबसे पहले कहना चाहूँगी लिट्टी चोखा, जो कि मेरे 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 को टेस्टी भी लगता है और Mukherjee nagar में अच्छे भी मिलते हैं। जहाँ से मैं खाती हूँ वो भैया आज तक हैं, पहले मैं खाया करती थी और अभी भी वो भैया हैं। तो आप लिट्टी चोखा खा सकते हैं, वो मैं वीडियो को लास्ट में दिखाऊंगी अभी। उससे पहले मैं गई थी डोसा खाने, तो आप देख सकते हैं इस इनका बड़ा रीज़नेबल प्राइस है डोसा का भी, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आपको कॉस्टली मिलेगा अगर शॉप है, नहीं, रीज़नेबल प्राइस का डोसा था। तो हमने यहाँ पे सबसे पहले डोसा खाया। डोसा खाने के बाद फिर हम थोड़ा सा बाहर के स्टॉल पे गए, बाहर के स्टॉल से खाया। ये इतना लंबा सा डोसा दिया इन्होंने कि इसके हमने कचुम्बर निकाल निकाल के तोड़ तोड़ के खाया। और उसके बाद अपने फेवरेट गोलगप्पे। और सीरियसली मतलब जैसा कि मैंने बताया ना आपको कि Mukherjee nagar का खाना बहुत बढ़िया है, जो इनके स्ट्रीट स्टॉल्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। अब इन भैया ने गोलगप्पे खिलाए, बहुत अच्छे गोलगप्पे खिलाए इन्होंने। तो कुछ इस तरीके से रहा आज का दिन। चलिए अब चलते हैं घर की तरफ। और कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब।